नीचे देख सकते हैं लिखा हुआ रहा डिलीट यह गूगल सर्विस तो आपको संपली इस पर किलिक कर देना संपली इस तरीका किलिक करने के बाद में यहां पर इस तरह का इंटरफेस खुल के आपके सामने ओपन हो जाएगा अब यहां पर क्या करना आपको इंटर आपको सब्सक्राइब कर लें यूटूब चैनल को डिलीट करें दोस्तों आज हम इसी टोबूर बात करने वालें चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो पिली सब्सक्राइब जरू कर लें कि आने वाली वीडियो की नोटिविक्शन आप तक पोच्ट रहें दोस्तों चलते हैं मुबाइल के स्क्राइब को बताते हैं तो फ्रेंड यहां पर मैंने अपना मुबाइल इसकी नोपन कर लिया हूँ अब आपको सबसे पहले एक फोन के अंदर एक एक एपलिकेशन होग इस तरीका किलिक करने के बाद में यहां पर जितना भी आपने चैनल बनाया होगा जितना भी जीमिल बनाया होंगे वह यहां पर सबसो होगा तो आपको जिस चैनल को डिलीट करना है वह यहां पर आपको सेलट कर लेना है आपको यहां पर ध्यान से करना ने तो आपका दू तो उस चैनल को मैं यहां पे select कर लेता हूँ आपको दिखाने के लिए संपर इस पे click किया फ्रेंड यहां पर मैं ने उस है न चाहिए कर लोगो आ गया तो आपको पे इसंपर इसंपर किली करने के बाद यहां पिस भी लिखा हुआ आपको इस पर किलिक करने के बाद में यहाँ पर कुछ इस तरह के आपके सामने ओपन हो जाएगा अगर आपके वीडियो पर व्यूज नहीं आते हैं काफी टाइम से काम कर रहे हैं तो उस चैनल को आपको डिल्ड कर देना चाहिए आपकी वीडियो भी अच्छी रहते सब कु करने के बाद में यहाँ पर कुछ इस तरह के आपके सामने ओपन हो जाएगा बिल्कुल आसान है बिल्कुल इजी बस आपको इस वीडियो को ध्यान से देखना है अगर सही से नहीं देखेंगे तो आपका दूसरा चैनल कर देंगे तो उससे और ज्यादा प्रोब्लम हो जा देखते हैं लिखा हुआ रहा है डाउनलोड और डेटा यू आटा उसके बाद निचे देख सकते हैं लिखा हुआ रहा है डिलीट इए गूगल सर्भिस तो आपको सम्पल इस पर किलीक कर देना की करने के बाद करने यहां पर कुछ इस तरीका सामने ओपन हो जाएगा अब फटाफट मैं अपना पासवाट डाल देता हूं अब आपको करना क्या है पासवाट डालने के बाद में नेक्स्ट ऑले उप्शन पर किलिक कर देना सब्सक्राइब करने के बाद में यहां पर देखते हैं कुछ इस तरह का इंटरफर्स खुल के आपके सामने ओपन हो जाएग यहां पर डिलीट वाला ओप्शन दिख रहा है इस पर आपको किलिक कर देना फ्रेंड किलिक करने के बाद में देख सकते हैं दिरे-दिरे यह कुछ इस तरह का इंटरफर्स खुल के आपके सामने ओपन हो जाएगा अब यहां पर फिर से इंटर यूर पासवाट मतलब आप आपको पासवर्ड डालना ही पड़ेगा मतलब आपके चैनल को कोई भी डिलीट नहीं कर सकता है जब तक आप नहीं चाहेंगे जब तक आपके पासवर्ड को कोई पता नहीं रहेगा आपके पासवर्ड को तो यहां पर फिर से वही पासवर्ड डालना जो आपने डाला था करने के पाध में अगर यहां पर आप पासवर्ण को डाल देता हूं यह आप पर देख सकते हैं लिखा हो हto माईने और यू टूप कंटन्ट हाइड यू आर डिली यू आर कंटन फ्रोद। अब यहां पासे दो ऑफ्तन दिया हुआ आई वाट टू हाइड माई चैनल उसके बाद में यहां पी दैए आए यहां है आइवां को संसे दे I want you I want to permanently delete my continue कंटेने इस पहल को adalah Chief करने के बाद में यहां पे से झार नीचा तो यहां पर एक लिखा और रादा फोलिंग विल स्थम दो संपलिह आपको इस पर कि सटेकर देरेगा तिक करने के बाद में और नीचा आ को यहां पर लिखा हुआ रहा है आने पाइड सब्सक्राइब तन दा यूवान यी जी यूटूब प्राइम यूटूब टीबी एंड चैनल मिंबर्शिप विल भी चेंजर यू विल स्टाइल हैब्स एक्सज अनिल दा एंड ओफ यू आर बिलिगंड सी यू सी यू सी यू स तो आपको इस पर भी टीक कर देना समफली इस तरही कर दें के बाद में यहां पर से लिखा हुआ रहा है डिलिटूब कंटेन इनकांटिंग आल यूवर वीडिव प्लेलिस लाइक सब्सक्राइबर कमेंट मेसेज्ज शर्च स्टोरी आंड वास्ट्चूरी इस डाटा यूर जीमेल एडरेस मतलब आपको अपने जीमेल को डालना है जिस मतलब चैनल को डिलीट करना चाहते हैं उसका एक जीमेल होता है तो उस जीमेल को यहां पर पेस्ट कर देना है तो मैं यहां पर अपने जीमेल को डाल देना है जो मतलब डिलीट करना चाहते हैं जिस चैनल को उसका Gmail यहाँ पर डालेंगे तब ही डिलीट होगा तो हैां पर लिखुछ नब आज आए скоро आपका डिलीट आजाएगा कि मतलब आपका कौन सा Gmail को डीलीट करते हैं तो यहाँ पा अभी भी आपके पास time है अगर नहीं डीलीट करना चाहते हैं तो अभी भी इुलीट delete your content is in the processing of willing permanently delete usually this tag ये 5 minute but can take up to a comp of days if you have a lot of content मतलब ये 5 minute में delete हो जाएगा हो सकता है कि 24 घंटे तक मतलब लग जाए कभी कभी एक दिन में delete हो जाता है मतलब आगर आप तुरन जाके सर्ज कर देखेंगे तो अहां पर delete नहीं दिखाएगा अभी भी जाके देखेंगे तो delete नहीं दिखाएगा मतलब 5-10 मिनट से मतलब उसका 24 घंटे के अंदर या 48 घंटे के अंदर automatically आपका चैनल delete हो जाएगा तो दोस्तों कभी भी अपने चैनल को delete करने के टाइम आपको ये ध्यान देना है कि उसी Gmail पर login है मतलब वही चैनल login है वही चैनल सेलेट रहेगा तो बड़िया नहीं तो अगर दूसरा चैनल सेलेट कर लेंगे तो आपका problem आजाएगा YouTube चैनल delete करने के लिए आपका password आपको पता होना चाहिए तब भी आप delete कर पाएंगे और अगर आप comment करेंगे कि YouTube चैनल बिल्कुल नया कैसे बनाते तो मैं इस पर भी वीडियो बना दूँगा अगर आप comment करेंगे तो दोस्तों उमीद की वीडियो पसंद आए होगी यह सब पुरी बात आपको समझ में आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरू कर लें ताकि आने वाली वीडियो के नडिविकेशन आप तक पोस्ट रहे दोस्तों आपके अमर में कुछ भ दो दूंगा फ्रेन